दूसरा अध्याए भक्ति का दुख दूर करने के लिए नारद जी का उद्ध्योग नारद जी ने कहा बाले तुम व्यर्थ ही अपने को क्यों खेद में डाल रही हो अरे तुम इतनी चिंतातुर क्यों हो भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों का चिंतन करो उनकी कृपा से तुम्हारा सारा दुख दूर हो जाएगा जिन्होंने कौर्मों के अत्याचार से द्रौपदी की रक्षा की थी और गोप सुन्दरियों को सनात किया था वे श्री कृष्ण कहीं चले थोड़े ही गये हैं फिर तुम तो भक्ति हो और सदा उन्हें प्राणों से भी प्यारी हो तुम्हारे बुलाने पर तो भगवान नीचों के घरों में भी चले जाते हैं सत्य त्रेता और द्वापर इन तीन युगों में ज्ञान और वैराग्य मुट्टि के साधन थे किन्तु कल्यूग में तो केवल भक्ति ही ब्रम्ह सायुज्य की प्राप्ति कराने वाली है य तुम साक्षात श्री कृष्ण चंद्र की प्रिया और परम सुंदरी हो एक बार जब तुमने हाथ जोड़कर पूछा था कि मैं क्या करूं तब भगवान ने तुम्हें यही आज्या दी थी कि मेरे भक्तों का पोशन करो तुमने भगवान की वह आज्या स्विकार कर ली इ इन ज्यान वैराग्य को पुत्रों के रूप में तुम अपने साक्षात सरूप से वैकुंठ धाम में ही भक्तों का पोशन करती हो भू लोक में तो तुमने उनकी पुष्ट के लिए केवल छाया रूप धारण कर रखा है तब तुम मुक्ति ज्यान और वैराग्य को साथ ल तुम्हारी आज्या से वैकुंठ लोक को चली गई इस लोक में भी तुम्हारे स्मरण करने से ही वहां आती है और फिर चली जाती है किन्तु इन ज्यान वैराग्य को तुमने पुत्र मानकर अपने पास ही रख छोड़ा है फिर भी कल्यूग में इनकी उपेक्षा होने के का तुम्हारे ये पुत्र उत्साह हीन और व्रिद्ध हो गये हैं फिर भी तुम चिंता न करो मैं इनके नवजीवन का उपाय सोचता हूं सुमुखी कली के समान कोई भी युग नहीं है इस युग में मैं तुम्हें घर घर में प्रतेक पुरुष के हिरदय में स्थापित कर दूंगा देखो अन्य सब धर्मों को दबाकर और भक्ति विशयक महुत्सवों को आगे रखकर यदि मैंने लोक में तुम्हारा प्रचार न किया तो मैं श्री हरी का दास नहीं इस कल्यूग में जो जीव तुमसे युप्त होंगे वे पापी होने पर भी बेखटके भगव श्री कृष्ण के अभय धान को प्राप्त होंगे जिनके हिर्दय में निरंतर प्रेम रूपीनी भक्ति निवास करती है विशुद्धांतह करण पुरुष सप्न में भी यमराज को नहीं देखते जिनके हिर्दय में भक्ति महारानी का निवास है उन्हें प्रेत पिशाच राक्षस या दैत्य आधी स्पर्ष करने में भी समर्थ नहीं हो सकते। भगवान तप, वेदाध्यन, ज्ञान और कर्म आधी किसी भी साधन से वश में नहीं किये जा सकते। वे केवल भक्ति से ही वशी भूत होते हैं। इसमें श्री गोपी जन प्रमान है। मनुष्यों का सहस्त्रों जन्म के पुण्य प्रताप से भक्ति में अनुराग होता है। कल्यूग में केवल भक्ति, केवल भक्ति ही सार है। भक्ति से तो साक्षात श्री कृष्ण चन्र सामने उपस्तित हो जाते हैं। जो लोग भक्ति से द्रोह करते हैं, वे तीनों लोकों में दुख ही दुख पाते हैं। पूर्वकाल में भक्त का तिरसकार करने वाले दुर्वासा रिशी को बड़ा कश्ट उठाना पड़ा था। बस बस व्रत, तीर्थ, योग, यग्य और ज्ञान चर्चा आदी बहुत से साधनों की कोई आवशक्ता नहीं है। एक मात्र भक्ति ही मुक्ति देने वाली है। सूत जी कहते हैं, इस प्रकार नारज जी के निरने किये हुए अपने महात्म को सुनकर भक्ति के सारे अंग पुष्ट हो गए और वे उनसे कहने लगी। भक्ति ने कहा, नारज जी आप धन्य है, आपकी मुझ में निश्चल प्रीती है। मैं सदा आपके हृदय में रहूंगी, कभी आपको छोड़ कर नहीं जाऊंगी। साधो, आप बड़े कृपालु हैं। आपने छण भर में ही मेरा सारा दुख दूर कर दिया। किन्तु, अभी मेरे पुत्रों में चेतना नहीं आई है। आप इने शीग्रही सचेत कर दीजिए, जगा दीजिए। सूत जी कहते हैं, भक्ति के ये वचन सुनकर नारत जी को बड़ी करुणा आई और वे उन्हें हाथ से हिला डुला कर जगाने लगे। फिर उनके कान के पास मुह लगा कर जोर से कहा, ओ ग्यान जल्दी जग पड़ो, ओ वैराग्या जल्दी जग पड़ो। फिर उन्होंने वेद ध्वनी, वेदान्त खोश और बार बार गीता पाठ करके उन्हें जगाया। इससे वे जैसे तैसे बहुत जोर लगा कर उठे। किन्तु आलस्य के कारण वे दोनों जमभाई लेते रहे, नेत्र उघाड कर देख भी नहीं सके। उनके बाल बगुलों की तरह सफेद हो गये थे, उनके अंग प्रायह सूखे काठ के समान निस्तेज और कठोर हो गये थे। इस प्रकार भूख प्यास के मारे अत्यंत दुर्बल होने के कारण उने फिर सोते देख नारज जी को बड़ी चिंता हुई और वे सोचने लगे अब मुझे क्या करना चाहिए। इनकी यह नींद और इससे भी बढ़कर इनकी व्रिधावस्था कैसे दूर हो। शोनक जी इस प्रकार चिंता करते करते वे भगवान का स्मरण करने लगे। उसी समय यह आकाशवानी हुई कि मुने खेद मत करो तुम्हारा यह उद्योग निस्संदेह सफल होगा। देवर्षे इसके लिए तुम एक सतकर्म करो, वह कर्म तुम्हे संत शिरोमनी महान भाव बताएंगे। उस सतकर्म का अनुष्ठान करते ही छण भर में उनकी नींद और व्रिधावस्था चली जाएगी तथा सरवत्र भक्ति का प्रसार होगा। यह आकाश्मानी महा सभी को साफ साफ सुनाई दी। इससे नारज जी को बड़ा विसमे हुआ और वे कहने लगे मुझे तो इसका कुछ आशे समझ में नहीं आया। नारज जी बोले इस आकाश्मानी ने भी गुप्त रूप में ही बात कही है। यह नहीं बताया कि वह कौन सा साधन किया जाए जिससे इनका कार्य सिद्ध हो। वे संत नजाने कहां मिलेंगे और किस प्रकार उस साधन को बताएंगे। अब आकाश्मानी ने जो कुछ कहा है उसके अनुसार मुझे क्या करना चाहिए। सूत जी कहते हैं। शौनक जी तब ज्यान वैराग्य दोनों को वही छोड़कर नारदमुनी वहां से चल पड़े और प्रतेक तीर्थ में जा जाकर मार्ग में मिलने वाले मुनिश्वरों से वह साधन पूछने लगे। उनकी उस बात को सुनते तो सब थे, किन्त उसके विशय में कोई कुछ भी निश्चित उत्तर न देता। किमी ने उसे असाध्य बताया। कोई बोले इसका ठीक ठीक पता लगना ही कठिन है। कोई सुनकर चुप रहे गए और कोई-कोई तो अपनी अवग्या होने के भय से बात को टाल टूल कर खिसक गए। त्रिलोकी में महानाश्चर जनक हाहाकार मच गया। लोग आपस में कानाफूसी करने लगे। भाई, जब वेद ध्वनी, वेदान्त घोश और बार बार गीता पाठ सुनाने पर भी भक्ति, ग्यान और वैराग्य ये तीनों नहीं जगाय जा सके, तब और कोई उपाय नहीं है। स्वेम योगिराज नारद को भी जिसका ग्यान नहीं है, उसे दूसरे संसारी लोग कैसे बता सकते हैं। इस प्रकार जिन जिन रिशियों से इसके विशे में पूछा गया, उन्होंने निरणय करके यही कहा कि यह बात दोसाध्य ही है। तब नारद जी बहुत चिंतातुर हुए और बदरी वन में आये। ज्यान वैराग्य को जगाने के लिए महा उन्होंने यह निश्चे किया कि मैं तब करूँगा। इसी समय उन्हें अपने सामने करोणों सूरियों के समान तेजस्वी सनकादी मुनिश्वर दिखाई दिए। उन्हें देखकर वे मुनिश्रेष्ट कहने लगे। नारद जी ने कहा। महात्माओ इस समय बड़े भाग से मेरा आप लोगों के साथ समागम हुआ है। आप मुझ पर कृपा करके श्री ग्रही वह साधन बताईए। आप सभी लोग बड़े योगी, गुद्धिम और विद्ध्वान है। आप देखने में पांच-पांच वर्ष के बालक से जान पड़ते हैं। किन्तु हैं पूर्वजों के भी पूर्वज। आप लोग सदा वैकुंठ धाम में निवास करते हैं। निरंतर हरी कीरतन में तत्पर रहते हैं। भगवल लिला मृत का रसास स्वादन कर सदा उसी में उनमत रहते हैं। और एक मात्र भगवत कथा ही आपके जीवन का अधार है। हरी शरणम। भगवान ही हमारे रक्षक हैं। यह वाक्य सरवदा आपके मुख में रहता है। इसी से काल प्रेरित व्रिध्धा वस्था भी आपको बाधा नहीं पहु प्रित्वी पर गिर गए थे और फिर आपकी ही कृपा से वे पुनह वैकुंध लोग पहुंच गए। धन्य है। इस समय आपका दर्शन बड़े सवभाग्य से ही हुआ है। मैं बहुत दीन हूं और आप लोग सवभाव से ही दयालू है। इसलिए मुझ पर आपको अवश पुष्ठान करना चाहिए। आप इसका विस्तार से वरणन कीजिए। भक्ति, ज्यान और वैराग्य को किस प्रकार सुख मिल सकता है। और किस तरह इनकी प्रेम पूरुवक सब वरणों में प्रतिष्ठा की जा सकती है। सनकादी ने कहा। देवर्शे आप चिंता न करें मन में प्रसन्न हूं। उनके उद्धार का एक सरल उपाय पहले से ही विद्यमान है। नारत जी आप धन्य हैं, आप विरक्तों के शिरोमन हैं, श्री कृष्ण दासों के शाश्वत, पथ प्रदर्शक एवं भक्तियोग के भासकर हैं। आप भक्ति के लिए जो उद्योग क कर रहे हैं यह आपके लिए कोई आश्चेर की बात नहीं समझनी चाहिए। भग्वान के भक्त के लिए तो भक्ति की सम्यक स्थापना करना सदा उचित ही है। रिशियों ने संसार में अनेकों मार्ग प्रकट किये हैं। किन्तु वे सभी कष्ट साध्य हैं और परिणाम मे प्रायह स्वर्ग की ही प्राप्ति कराने वाले हैं। अभी तक भगवान की प्राप्ति कराने वाला मार्ग तो गुप्त ही रहा है। उसका उपदेश करने वाला पुरुष प्रायह भाग्य से ही मिलता है। आपको आकाश मानी ने जिस सतकर्म का संकेत किया है उसे हम बतला आते हैं आप प्रसन्न और समाहित चित्त होकर सुनिए नारज्जी द्रव्य यग्य तपो यग्य योग यग्य और स्वाध्याय रूप ज्ञान यग्य ये सब तो स्वरगादी की प्राप्ति कराने वाले कर्म की ही और संकेत करते हैं पंडितों ने ज्ञान यग्य को ही सतकर्म का सूचक माना है वह श्री मत भागवत का पारायन है जिसका गान शुक आदी महान भाव ने किया है उसके शब्द सुनने से ही भक्ति, ज्ञान और वैराग्य को बड़ा बल मिलेगा इससे ज्ञान वैराग्य का कष्ट मिट जाएगा और भक्ति को आनन्द मिलेगा सिंग की गर्जना सुनकर जैसे भेड़िये भाग जाते हैं उसी प्रकार श्री मत भागवत की ध्वन से कल्यूप के सारे दोश नश्ट हो जाएगे तब प्रेम रस प्रवाहित करने वाली भक्ति ज्ञान और वैराग्य को साथ लेकर प्रतेग घर और व्रिक्त के हिर्दे में क्रिड़ा करेगी नारज जी ने कहा मैंने वेद वेदान्त की ध्वनी और गीता पाठ करके उन्हें बहुत जगाया किन्त फिर भी भक्ति ज्ञान और वैराग्य ये तीनों नहीं जगे ऐसी इस्थिती में श्रीमत भागवत सुनाने से वे कैसे जगेंगे क्योंकि उस कथा के प्रतेग श्लोक और प्रतेग पद में भी वेदों का ही तो सारांश है संकादी ने कहा श्रीमत भागवत की कथा वेद और उपनिशदों के सार से बनी है इसलिए उनसे अलग उनकी फल रूपा होने के कारण वह बड़ी उत्तम जान पड़ती है जिस प्रकार रस व्रिक्ष की जड़ से लेकर शाखाग्र परियंत रहता है किन्तु इस इस्थिती में उसका आस्वादन नहीं किया जा सकता वही जब अलग होकर फल के रूप में आ जाता है तब संसार में सभी को प्रिये लगने लगता है दूध में घी रहता ही है किन्तु उस समय उसका अलग स्वाद नहीं मिलता वही जब उससे अलग हो जाता है तब देवताओं के लिए भी स्वाद वर्धक हो जाता है खांड इख के ओर छोर और बीच में भी व्याप्त रहती है तथा भी अलग होने पर उसकी कुछ और ही मिठास होती है ऐसी ही यह भागवत की कथा है यह भागवत पुरान वेदों के समान है श्री व्यास देव ने इसे भक्ती, ज्ञान और वैराग की स्थापना के लिए प्रकाशित किया है पूर्वकाल में जिस समय वेद वेदान्त के पारगामी और गीता की भी रचना करने वाले भगवान व्यास देव खिन होकर अज्ञान समुद्र में गोते खा रहे थे उस समय आपने ही उन्हें चार श्लोकों में इसका उपदेश किया था उसे सुनते ही उनकी सारी चिंता दूर हो गई थी फिर इसमें आपको आश्चरिय क्यों हो रहा है जो आप हमसे प्रश्न कर रहे हैं आपको उन्हें शोक और दुख का विनाश करने वाला श्री मद भागवत पुराण ही सुनाना चाहिए नारज जी ने कहा महानुभाओ आपका दर्शन जीव के संपूर्ण पापों को ततकाल नश्ट कर देता है और जो संसार दुख रूप दावानल से तपे हुए हैं उन पर शीगर ही शान्ति की वर्शा करता है आप निरंतर शेश जी के सहस्त्र मुखों से गाय हुए भगवत कथा मृत का ही पान करते रहते हैं मैं प्रेम लक्षणा भक्ति का प्रकाश करने के उद्देश से आपकी शरण लेता हूँ जब अनेकों जन्मों के संचित पुन्य पुन्ज का उदय होने से मनुष्य को सत्संग मिलता है तब वह उसके अज्ञान जनित मोह और मद रूप अंधकार का नाश करके विवेक उदय होता है